हेलो जी नमस्कार, मैं हूं By-Rahul Jaiswal और आप देख रहे हैं रियल knowledge world. तो साथियों ये आपके संस्कृत अनुवाद का वीडियो हो जाएगा। इसमें हम 45 क्वेश्चन आपके कवर करने वाले हैं संस्कृत अनुवाद का, और ये सभी के सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और संस्कृत का आप मास्टर वीडियो भी देख चुके होंगे आशा करते हैं। अगर नहीं देखे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। संस्कृत का मास्टर वीडियो मतलब धातु के सभी रूप यानी लकार के सभी रूप आपको एक ही वीडियो में पढ़ाया गया है और उसके बाद ये अनुवाद का आपका वीडियो लाया जा रहा है ताकि जैसे आप मास्टर वीडियो देखे होंगे तो आपको ये संस्कृत अनुवाद अच्छी तरह से समझ में आएगा। 45 क्वेश्चन यानी 45 क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और उन्हीं को हम देखने वाले हैं इसमें आपको। तो अब तो आप हमें टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। खासकर आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो जरूर करेंगे कि वहां पे आप हमसे डिस्कशन भी कर सकते हैं और इस वीडियो का पीडीएफ टेलीग्राम से ही डाउनलोड कर सकते हैं। डायरेक्ट आप जाकर टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हैं रियल knowledge world और वहां से भी आप जुड़ सकते हैं हम लोगों के साथ। देखिए पहला यहाँ पे हम चर्चा करते हैं, यहाँ पे अनुवाद, गंगा हिमालय से निकलती है, यहाँ पे ती है, इसका मतलब हुआ कि ये लट लकार पे बनने वाली है। गंगा का हो जाएगा गंगा, हिमालय से मतलब यहाँ पे निकलती है मतलब अलग होती है, तो हिमालयात हो जाएगा आपका। अब प्रभवती मतलब होती है निकलती है, या निसरती मतलब ही निकलती है, तो गंगा हिमालयात प्रभवती आपकी हो जाएगी इसका अनुवाद। पिता के साथ पुत्र जाता है, पिता के साथ तो पित्रा सह मतलब होता है साथ, सह मतलब होता है साथ, पुत्र मतलब पुत्र, अब यहाँ पे जाता है, गच्छ मतलब होता है जाना, गच्छ मतलब आपका जाना। तो सबसे पहले ये देखा जाए ये ता वाला है, ये ता वाला है, इसका मतलब ये लट लकार पे है, और लट लकार पे जब है तो ये पिता है, ये नाम आपके, और यहाँ पे ये एक नंबर पे आएंगे तो एक नंबर क्या हो जाएगा आपका ती हो जाएगा, ये हो जाएगा गच्छति आपका हो जाएगा। हम लोगों की परीक्षा कब होगी, हम लोगों की, तो हम लोगों की हो जाएगा अस्माकम, परीक्षा का परीक्षा हो जाएगा, कब का होता है कदा, और होगी मतलब भविष्य की बात कर रहे हैं, ये चला जाएगा लिट लकार पर, तो यहाँ पे ये हो जाएंगे क्या आपका भविष्यति हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे भविष्यति। एक चीज यहाँ पे देखिएगा, अस्माकम यहाँ पे यूज करेंगे तो भविष्यति हो जाएगा, लेकिन यहीं पर आपका रहता क्या कि यहाँ पे हम लोगों की परीक्षा कब होगी तो अस्माकम, अगर यहीं पर हम यूज करते वयम, क्या करते वयम, तब यहाँ पे हम लोग क्या करते हो जाता है क्या आपका इष्यति इष्यत इष्यंती इष्यसि इष्यत इष्यत इष्यामि इष्याव इष्याम, मतलब हो जाता है यहाँ पे भविष्याम, क्या हो जाता है आपका भविष्याम हो जाता। ये पॉइंट आप याद रखेंगे, आपको अच्छी से समझ में आना चाहिए। मैं इतिहास पढ़ता हूँ, मैं का होता है अहम, इतिहास का इतिहासम, और पठ मतलब होता है पढ़ना। यहाँ पे ता वाला है, इसका मतलब ये लट लकार का एग्जाम्पल है, और मैं जो आता है ये आते हैं सात नंबर पे, और लट लकार के सात नंबर पे क्या आते हैं आपके आमी, तो ये हो जाएंगे पठामी।
और ये हम कैसे बना रहे हैं, तो संस्कृत अनुवाद का जो मास्टर वीडियो बनाया गया था उसके द्वारा इसको हम बना रहे हैं। अगर वह वीडियो नहीं देखे तो उसे भी देख लीजिए ताकि आपको अच्छी तरह से ये वीडियो आपको समझ में आए। तुम्हारा क्या नाम है, तो तुम्हारा का मतलब हुआ यहाँ पे तवम, क्या हो जाएगा आपका ये तवम हो जाएगा, ये वाला तवम। नाम का हो जाएगा नाम, या किम, किम नाम अस्ति, तवम नाम किम अस्ति, या यहाँ पे बना सकते हैं तवम किम नाम अस्ति। और यहाँ पे डायरेक्ट ये है वाला है, इसमें किसी धातु का यूज नहीं किया गया है, तो आपको पढ़ाए लास्ट में डायरेक्ट अगर ह वाला रहता है तो वहां पे यूज करते अस्ति अस्थ संति, असी अस्थ अस्थ, अस्मि अश्व अस्म। तो यहाँ पे ये हो जाएंगे क्या, अस्ति हो जाएंगे आपका। अगला, मुझे पुस्तक दो, मुझे मतलब मह्यम पुस्तकम देही, मह्यम पुस्तकम देही मतलब हो जाएगा मुझे पुस्तक दो। कल मोहन विद्यालय नहीं गया, यहाँ पे कल है मतलब ये कल जो है बीत, बीत चुका है, तो हरम मतलब होता है बीता हुआ कल, हरम मतलब होता है बीता हुआ कल, और स्व का मतलब होता है आने वाला कल, स्व मतलब हो जाएगा आपका आने वाला कल। तो यहाँ पे मोहन नाम हुआ, चलिए मोहना, विद्यालय क्या हो जाएगा आपका विद्यालयम, नहीं क्या होता है न। अब यहाँ पे देखिए या यही वाला है, मतलब ये बनेगा किस पर, लंग लकार पे बनेगा आपका, और लंग लकार पर जब बनेगा तो यहाँ पे आपका पहला है तो क्या होता है तो ताम न विसर्ग तम त म आ आम, मतलब यहाँ पे ये हो जाएगा अगच्छत, ये हो जाएंगे आपके अगच्छत। गाय चरती है तो गाय का होता है धेनु, और ती वाला है मतलब ये लट लकार का है तो चरती का आपका चरती हो जाएगा, क्योंकि गाय आपका नाम यानी एक नंबर पे आ जाएंगे। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं तो वृक्ष से मतलब यहाँ पे अलग हो रहा है, अपादान वाला लगेगा, मतलब वृक्षात हो जाएगा, क्या हो जाएगा वृक्षात। और पत्ते हैं तो पत्रानी हो जाएगा, पत्ते हो जाएगा क्या हो जाएगा आपका पत्रानी, और गिरता है मतलब बहुत सारा पत्ता गिरता है ना, तो ती त अंति मतलब हो जाएगा पतंती, तो वृक्षात पत्रानी पतंती, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। कवियों में कालिदास श्रेष्ठ है, कवियों में तो कविषु कालिदास नाम है तो कालिदास श्रेष्ठ क्या होता है श्रेष्ठ, और है, है यहाँ पे कोई धातु नहीं है मतलब अस्थि वाला लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे आपका कालिदास क्या आपका नाम है तो हो जाएगा अस्थि। राम के साथ सीता वन गई, तो राम के साथ सीता गई तो सीता किसके साथ, राम के साथ, रामेन स वन का होता है वनम। अब गई, गई मतलब ये चला जाएगा किस पर, लंग लकार पर, और ये हो जाएगा क्या आपका तो ताम न, तो ये हो जाएगा यहाँ पे अगच्छत, एक नंबर पे आपके अगच्छत आपके हो जाएंगे। वह रामायण पढ़ता है, वह का हो जाएगा यहाँ पे स, रामायण का क्या हो जाएगा रामायणम। अब पढ़ता है मतलब ता वाला है, ये चला जाएगा लट लकार पे, और स आता है एक नंबर पे तो हो जाएगा ये पढ़ती, सह रामायणम पढ़ती। गरीबों को धन दो, गरीबों मतलब दरिद्रभ्य धन को क्या होता है? धनम, दो मतलब देही, दरिद्रभ्य धनम देही। तालाब में कमल खिलते हैं, तालाब तो तरंगे होते हैं, क्या होते हैं आपके? तरंगे होते हैं, तरंगे मतलब तालाब में। कमलानी मतलब कमल, क्योंकि एक कमल नहीं, कमल खिलते हैं, मतलब कमल खिलता नहीं, कमल खिलते मतलब बहुत सारा कमलानी, और खिलते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे कमल की बात कर रहा है, तो ये चल जाएंगे बहुवचन में, तो ती त अंति तो हो जाएगा आपका विकसंती, तरंगे कमलानी विकसंती। दशरथ के चार पुत्र थे, तो दशरथ के मतलब यहाँ पे संबंध वाला है, तो दशरथ से चार मतलब होता है चत्वार पुत्र का। ये देखिए यहाँ पे अगर केवल एक पुत्र रहता तो क्या होता है आपका पुत्र हो जाता, लेकिन यहाँ पे बहुत सारा है तो ये हो जाएगा पुत्रा, पुत्र। अब यहाँ पे थे, यहाँ पे कोई आपकी धातु नहीं है, तो ये चलेंगे क्या पे आसित आस्ताम आसन, और आसन होता है बहुवचन, तो यहाँ पे आपके बहुवचन में आ जाएंगे। हवा धीरे धीरे बहती है, हवा यानी हवा यानी वायु यानी पौना, पौना स्नेह स्नेह या मंदम मंदम, स्नेह स्नेह आप मंदम मंदम भी लगा सकते हैं। प्रवहती, क्योंकि यहाँ पे ये ती वाला है और ती वाला क्या हो जाएगा? प्रवहती आपका हो जाएगा। तुम घर कब जाओगे, यानी तुम घर जाओगे, तुम घर जाओगे मतलब ये लिट लकार की है। तुम का होता है तवम, कब का होता है कदा, घर का हो जाएगा गृहम, जाओगे तो यहाँ पे तुम आता है चार नंबर पे, और चार नंबर पे आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे गम, और गम में जुड़ेगा क्या आप इस यसी, तो हो जाएगा गमिष्यसि, हो जाएगा आपका गमिष्यसि। सूर्य के अस्त होने पर वह घर गया, सूर्य के अस्त होने पर, तो सूर्य अस्तम गते मतलब सूर्य के अस्त होने पर कौन गया, तो वह, तो मतलब स, घर मतलब गृहम हो जाएगा, और गया मतलब ये चला जाएगा लंग लकार पे, तो वहां पे होता है त ताम न, मतलब ये हो जाएगा अगच्छत आपका हो जाएगा। गंगा हिमालय से निकलती है, तो गंगा का क्या हो जाएगा गंगा हिमालय से मतलब हिमालयात, निसरती या प्रभवती इसका होता है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा निसरती या प्रभवती, दोनों में से कोई आप एक लगा सकते हैं। सीता राम के साथ वन गई, सीता राम के साथ, तो सीता रामेन स, वन का हो जाएगा वनम, अब गई मतलब यहाँ पे लंग लकार की, तो ये क्या हो जाएगा अगच्छत आपका हो जाएगा। मुझे लड्डू अच्छा लगता है, ये सभी के सभी अनुवाद कैसे बन रहे हैं, तो जो आपके मास्टर वीडियो बनाया गया है संस्कृत अनुवाद का, उसको देखिएगा तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा। मुझे लड्डू अच्छा लगता है, मुझे मतलब मह्यम मोदकम मतलब होता है लड्डू, रुचते मतलब मह्यम मोदकम रुचते, मुझे लड्डू अच्छा लगता है। कर्म से सफलता मिलती है, तो कर्मेन या कर्मणा सफलम मिलती है, तो क्या हो जाएगा लभते हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे लभते हो जाएगा, या मिलती भी आप यहाँ लगा सकते हैं। गरीब छात्रों को पुस्तक दो, गरीब छात्रों को तो निर्धनभ्य या दरिद्रभ्य भी लगा सकते हैं यहाँ पे, निर्धनभ्य छात्रभ्य, क्योंकि छात्रों को यहाँ पे कर्म की बात कर रहा हूं ना, छात्रों को दो, तो छात्रेभ्य पुस्तकम का पुस्तकम देही, निर्धनभ्य छात्रेभ्य पुस्तकम देही, मतलब गरीब छात्रों को पुस्तक दो।
कालिदास संस्कृत के कवि है, तो कालिदास संस्कृत के किसका, तो संस्कृत के यहाँ पे संबंध, तो संस्कृत से कवि का कवि हो जाएंगे, यहाँ पे आपका विसर्ग हो जाएगा। अब यहाँ पे कोई आपके धातु नहीं है, मतलब ये आपका है वाला अस्थि में चला जाएगा, तो कालिदास संस्कृत से कवि अस्ति। अगला देखिए, वृक्ष से पत्ता गिरता है, तो वृक्षात, अब यहाँ पे पत्ता गिरता है, पत्ते नहीं गिरते हैं, पत्ता गिरता है, मतलब किसी एक पत्ता की बात करें, वृक्ष से पत्ता गिरता है, तो वृक्षात पत्र मतलब पत्ता, और गिरता है तो यहाँ पे एक है तो ती तो अंति लगेगा, मतलब यहाँ पे ती हो जाएगा, पत्ती आपका हो जाएगा। भारत हमारा देश है, भारतम अस्माकम देश, क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे कोई धातु नहीं है, मतलब यहाँ पे अस्थि वाला नियम लगेगा, तो अस्थि आपका हो जाएगा। हिमालय पर्वतों का राजा है, हिमालय पर्वतों का, पर्वतों का, ठीक है ना, यहाँ पे संबंध, तो पर्वत नाम राजा मतलब नृपा भी बोल सकते हैं, यहाँ पे नृपा भी आप लगा सकते हैं। अब यहाँ पे कोई धातु नहीं है, मतलब यहाँ पे ये चला जाएगा किस पर, है वाला है तो अस्थि पर चला जाएगा, ये आपका अस्थि हो जाएगा। संस्कृत भारत की प्राचीन भाषा है, तो संस्कृत, तो संस्कृत भारत से, भारत की तो भारत से, प्राचीन तो प्राचीन, भाषा का भाषा, इसमें कोई धातु नहीं, मतलब अस्थि वाला पर बनेगा तो हो जाएगा ये अस्थि हो जाएगा आपका। वह पढ़कर घर गया, वह पढ़कर, यहाँ पे ये प्रत्यय लगा है, ठीक है, कत्वा प्रत्यय, तो स्वपठित्वा, स्वपठित्वा का मतलब हो गया वह पढ़कर घर गया, तो गृहम अगच्छत, वह गया मतलब ये लंग लकार पे आपका चला जाएगा, ये याद रखेंगे। मुझे मोदक अच्छा लगता है, तो मह्यम मोदकम रोचते, यहाँ पे हो जाएगा मह्यम मोदकम रोचते, मतलब मुझे मोदक अच्छा लगता है। सीता राम के साथ वन गई, सीता, सीता रामेन स वनम, अब यहाँ पे गई तो आप गतवती लगाइए, या आप क्या लगा सकते हैं, यहाँ पे अगच्छत लगा सकते हैं, क्या आपका अगच्छत लगा सकते हैं, याद रखिएगा। राजा ब्राह्मण को वस्त्र देता है, राजा मतलब राजा लिखिए, या यहाँ पे आप नृपा लिखिए, नृपा मतलब ही राजा होता है। ब्राह्मण को तो ब्राह्मणेभ्य क्या देता है, तो वस्त्र का हो जाएगा वस्त्रम देता है, मतलब ये तातती वाला है, और ये आपका राजा एक नाम हुआ तो ये चला जाएगा सिंगल में एक नंबर पे, तो ये हो जाएगा ददाती, राजा ब्राह्मणेभ्य वस्त्रम ददाती। वह सांप से डरता है, वह यहाँ पे हो जाएगा स, सांप से होता है सर्पात, डरता है मतलब ये ता वाला है, और ये चला जाएगा एक नंबर पे तो विभेति हो जाएगा, आपका विभेति आपका हो जाएगा। गांव के दोनों ओर वृक्ष है, गांव के तो ग्रामस्य दोनों ओर तो उभयता क्या आपका है, वृक्ष है, तो एक वृक्ष नहीं, जब दोनों ओर वृक्ष है इसका मतलब बहुत सारा है तो वृक्षा हो जाएगा, जब बहुत सारा मतलब बहुवचन हो जाएगा आपका, बहुवचन आपका हो जाएगा, और ये चला जाएगा किस में, इसमें कोई धातु नहीं है तो ये जाएगा अस्थि वाला में, तो अस्थि अस्ता संति, मतलब यहाँ पे ये संति हो जाएगा आपका।
दिनेश कान से बहरा है, तो दिनेश नाम हुआ तो दिनेश कान से किससे, तो कर्णेन क्या है आपका बहरा है, तो बहरा का हो जाएगा बधिरा। अब यहाँ पे कोई धातु नहीं है, मतलब ये अस्थि वाला बनेगा, ये हो जाएगा अस्थि। दिनेश कर्णेन बधिरा अस्थि। कवियों में कालिदास श्रेष्ठ है, कवियों में तो कविषु कौन श्रेष्ठ है, तो कालिदास श्रेष्ठ का श्रेष्ठ, कोई इसमें धातु नहीं है तो हो जाएगा यहाँ पे अस्थि। मेरे साथ विद्यालय चलो, तो मेरे साथ मया या मम भी होता है, मम भी होता है यहाँ पे आपका मम सह मतलब साथ, कहाँ चलो, विद्यालयम चल, मम स विद्यालयम चल। और ये यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एत वाला यूज कर सकते हैं, तो ताम न विसर्गतम तो। उसकी पत्नी शिक्षित है, उसकी पत्नी, उसकी मतलब तस्य पत्नी भी, तस्य पत्नी क्या है आपका शिक्षिता। अब यहाँ पे कोई धातु नहीं, मतलब ये अस्थि वाला बजाएगा, ये अस्थि हो जाएगा आपका। आजकल वह गांव में रहता है, आजकल होता है, आजकल का मीनिंग होता है अधुना। कौन रहता है, तो स मतलब वह कहाँ रहता है, गांव में, तो गांव का हो जाएगा, गांव में होता है ग्रामे, और रहता है मतलब ये तातिथि वाला है, और यहाँ पे वह मतलब एक नंबर पे तो हो जाएगा वस्ती या निवस, निवस्ती भी होता है आपका, निवस्ती भी आपका होता है, ये याद रखेंगे, यहाँ पे आप निवस्ती भी लगा सकते हैं। दशरथ के चार पुत्र थे, दशरथ की तो दशरथ से चार मतलब चत्वारा, पुत्र का पुत्र हो जाएगा, यहाँ पे चार है, थे मतलब आसित आस्ताम आसन, तो यहाँ पे आसन हो जाएगा। मैं भी संस्कृत पढ़ूंगा, मैं भी, तो मैं भी क्या क्या हो जाएगा, अहम भी क्या होता है अपि, क्या पढ़ेंगे संस्कृत, तो संस्कृतम पढ़ूंगा, तो यहाँ पे ये लिट लकार क्योंकि भविष्य काल की बात कर रहा है तो लिट लकार हो जाएगा। और मैं आता है सात नंबर पे, सात नंबर पे लिट लकार में क्या होता है, इस्यामी होता है, तो क्या होगा इस्यामी होता है, तो पठ में जोड़ेंगे इस्यामी का जाएगा पठिष्यामि आपका हो जाएगा। भिखारियों को भीख दो, भिक्षुभ्य भिक्षाम देहि, भिक्षुभ्य भिक्षाम देहि आपका हो जाएगा, भिखारियों को भीख दो। नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री हैं, नीतीश कुमार क्या हो जाएगा, नीतीश कुमार बिहार के तो बिहारस्य मुख्यमंत्री है। अब यहाँ पे है तो यहाँ पे कोई धातु नहीं है, मतलब अस्थि वाला लगेगा तो यहाँ पर हो जाएगा आपका अस्थि हो जाएगा। सरोवर के चारों ओर वृक्ष है, सरोवर के तो सरोवर परिता मतलब होता है चारों ओर, वृक्ष है तो वृक्षा मतलब बहुत सारा वृक्ष है, और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा संति आपका हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे वृक्ष की बात कर रहे हैं। अगला, छात्रों को परिश्रम से पढ़ना चाहिए, छात्रों को तो छात्रा, क्योंकि बहुत सारा छात्र परिश्रमेन, अब पढ़ना चाहिए, चाहिए वाला है मतलब ये विधिलिंग का हो जाएगा, और विधिलिंग में आप पढ़े हुए ये का बहु क्या पढ़े एत एताम एयु, क्योंकि ये बहुवचन में है तो एत एताम एयु, तो पठ में जोड़ेंगे एत क्या हो जाएगा पठेयु आपका हो जाएगा। तो ये आपके थे 45 क्वेश्चन आपके संस्कृत अनुवाद का, और ये सभी के सभी आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके बोर्ड एग्जाम में। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो पसंद तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। तब तक मिलते हैं।